So hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको एक न्यू जॉब वैकेंसी का रिक्रूटमेंट लेकर के आ चुका हूं, ठीक है। ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जब मैं आपको ये वीडियो बना करके दे रहा हूं तो अभी रिसेंटली ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इंडिगो की तरफ से ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पे 2024 के लिए नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स जैसे कि tenth pass, twelfth pass, graduation pass, ठीक है, या फिर जिन्होंने आईटीआई कर रखा है, डिग्री डिप्लोमा कर रखा है, तो वो सभी कैंडिडेट्स इस वीडियो को एंड तक देखिए। मैं आपको पूरा जो यहाँ पे प्रोसेस है ना, पूरा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। देन कैसे आपको अप्लाई करना है एंड कैसे आपको फॉर्म को भरना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो आपसे एक छोटी सी एक दोस्तों रिक्वेस्ट है कि यार देखो, वीडियो के कमेंट में ना आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को डाल दिया करो, ठीक है। अब जब तक आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं डालोगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। चलिए दोस्तों, आज की जो वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, IndiGo Airlines द्वारा यह नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है, बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए ऑफिशियली नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और मैं आपको बता दूं, परमानेंट वैकेंसी का ये नोटिफिकेशन है, तो मैं आपको सारी डिटेल आपको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप देखते रहिए। और यहाँ पे अगर पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे 1015 प्लस यहाँ पे जो है पोस्ट जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, जिसमें यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जहाँ पे मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे, मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे, चाहे वो फ्रेशर हो या एक्सपीरियंसेस हो। सैलरी की अगर बात करें तो बहुत ही बढ़िया सैलरी आपको देखने को मिलेगी, जो कि पैंतालीस हजार रुपये प्रति माह के हिसाब से आपको सैलरी देखने को मिल जाएगी। इसमें दोस्तों काफ़ी बढ़िया बढ़िया बेनिफिट्स भी आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पे काफ़ी सारे बेनिफिट्स आपको मैं आप आगे जो है बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ फीस की, तो देखिए यहाँ पे आपको कोई तो पहले तो आपको यहाँ पे आपको कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला, ठीक है। डायरेक्ट आपका यहाँ पे जो है सिलेक्शन होगा वो होगा वो यहाँ पे बेस्ड ऑन इंटरव्यू के थ्रू, एंड यहाँ पे जो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उसके थ्रू, एंड आपका जो मेडिकल फिटनेस वगैरह होगा उसके थ्रू। तो ये बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स इसमें एलिजिबल हैं, सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकेंगे। आवेदन करने का प्रोसेस भी मैं आपको बताऊंगा, देन इसमें जो फॉर्म को अप्लाई करना है इसका प्रोसेस भी मैं आपको पूरा बताऊंगा। तो यार अगर आपने अभी तक हमारे WhatsApp Channel ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, प्लीज़ यार ज्वाइन कर लेना, क्योंकि देखो वहाँ पे मैं आप जॉब के अपडेट आपको सबसे पहले प्रोवाइड करा देता हूँ। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ घंटी के बटन को ऑल पर प्रेस करके रखना, ताकि जब भी कोई हमारी वीडियो आए सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो चलिए दोस्तों जानेंगे इसकी जो बेसिक डिटेल्स है ना, उसके बारे में मैं आपको पहले तो पूरी जानकारी बता देता हूँ, कैसे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो ये फॉर्म को बिल्कुल भी मिस ना करें और कोई भी गलती फॉर्म भरते समय बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, ये वो जो मैं आपको बताऊं उन्हीं स्टेप को आपको फॉलो करना है, कोई भी गलती को मिस्टेक नहीं करना है, वरना आपको फॉर्म जो है रिजेक्टेड हो सकता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसकी बेसिक डिटेल्स के बारे में। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूँ, ठीक है। लाइक अप्लाई का प्रोसेस, आवेदन process, age limit, eligibility criteria, सारी डिटेल आपको बताने वाला हूँ। तो कोई भी यहाँ पे आपका डाउट नहीं है, सारे के सारे डाउट जो है आपके यहाँ पे क्लियर होने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, Indigo recruitment new job vacancy upcoming जो के लिए न्यू नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है और इसके लिए यहाँ पे टेंथ, ट्वेल्थ, आईटीआई, डिप्लोमा वाले सभी कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। अब इसके लिए आवेदन कैसे करना है इसकी जानकारी आपको नीचे जो है आर्टिकल में सारी डिटेल्स को बताया गया है। अगर आप यहाँ पे वीडियो के माध्यम से ना समझ पाएंगे तो आप आर्टिकल के माध्यम से पूरी जानकारी समझ पाएंगे और यहाँ पे ले पाएंगे पूरी जानकारी। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे Indigo job new job recruitment 2024 के लिए, जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जो कि मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाला हूं। लाइक यहाँ पे देखिए शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से भी आपको यहाँ पे पूरी जानकारी मिलेगी। देन यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है, इसका अप्लाई का प्रोसेस क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसमें शैक्षिक योग्यता क्या है, सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप जैसे कि आप देख पा रहे हो काफ़ी सारे पोस्टों पर यहाँ पर वैकेंसी जो है वो आपको देखने को मिलेंगी, like security officer, executive customer, ठीक है, यहाँ पे executive cargo operators, terminal terminal service services की है, केबिन क्रू की है। तो यहाँ पे काफ़ी सारी जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिलेंगी एंड बहुत सारी वैकेंसी जो है देखने को मिलेंगी। तो इसकी लास्ट डेट भी आपको देखने को मिल जाएगी। एंड जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, अगर मैं बात करूँ इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में, तो देखिए यहाँ पे सारी डिटेल्स को यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे बात करें नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो आप देख ही पा रहे होंगे इंडिगो के द्वारा ये जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। यहाँ पे अप्लाई मोड को आपको देखने को मिलेगा जो ऑनलाइन की बेसिस पे, ठीक है, जिसकी लास्ट डेट भी आपको देखने को मिल जाएगी, टोटल पोस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, ऑफिशियली वेबसाइट भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो सारी डिटेल्स को यहाँ पे बताया गया है। बात करें यहाँ पे सबसे पहले अप्लाई मोड के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो अप्लाई मोड है वो कैसे होगा। तो देखिए इसके लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे जो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली लिंक दे रखा है, उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप जो ऑफिशियली इंडिगो की वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे और वहां पे जाकर के आपको फॉर्म को आराम से भर लेना है। बात करें दोस्तों इसके पोस्ट नेम एंड लोकेशन के बारे में, तो यहाँ पे काफ़ी सारी पोस्ट जो है वो आपको देखने को मिलेंगी। जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे एग्जीक्यूटिव कस्टमर एक्सपीरियंसेस की है, ठीक है, जिसकी लोकेशन आपको गुड़गांव के अंदर देखने को मिलेगी। ऑफिसर सिक्योरिटी की है, लोकेशन आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे मद, मदुराई के अंदर देखने को मिलेगी। ऑफिसर कार्गो ऑपरेशंस की है, जिसकी लोकेशन आपको दिल्ली के अंदर देखने को मिलेगी। तो यार काफ़ी बढ़िया बढ़िया ऑफिसर टर्मिनल सर्विसेज की है, ठीक है, एग्जीक्यूटिव कार्गो ऑपरेशंस की है, सीनियर एग्जीक्यूटिव की है, कार्गो ऑपरेटर्स की है। तो यार काफ़ी बढ़िया यहाँ वैकेंसी जो है वो आपको देखने को मिल रही है। बात करें अगर यहाँ पे हु कैन अप्लाई की, तो यहाँ पे कौन कौन अप्लाई कर सकता है, इसके लिए देखिए आपको सभी यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट्स, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, सभी कैंडिडेट्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का प्रोसेस बहुत ही ईजी तरीका से है, मैं आपको आगे बताऊंगा। एंड ऐसे यहाँ पे जो एज लिमिट आपको जो देखने को मिलेगी वो एज लिमिट आप देख पा रहे होंगे 18 वर्ष से लेकर के 35 वर्ष के बीच में अगर आपकी आयु है तो यहाँ पे डेफिनेटली आप फॉर्म भर पाएंगे एंड आवेदन भी कर पाएंगे। अब इसके लिए मैं पूरा यहाँ पे डिटेल बताऊंगा, उससे पहले यहाँ पे बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जिनकी जो क्वालिफिकेशन है वो जैसे कि मान लीजिए टेंथ हो, ट्वेल्थ हो, ग्रेजुएशन हो, M com, M A, B A, B tech, I T I, ठीक है, अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशंस हैं तो आप डेफिनेटली यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो पोस्ट दे रखी होंगी उन पोस्ट के अकॉर्डिंग ही आपकी क्वालिफिकेशन होंगी, तो आप वहाँ पे पोस्ट के अकॉर्डिंग ही जो आपकी क्वालिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग ही आवेदन कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि हर पोस्ट के लिए सेम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है। बात करें यहाँ हमारे जो बेनिफिट्स हैं, आपको यहाँ पे जो बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे काफ़ी बढ़िया बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे। अगर आप यहाँ पे नौकरी के दौरान जो भी आपको फ़ायदे होते हैं बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं। जैसे कि यहाँ पे आपको बीमा की सुविधा देखने मिलती है, ठीक है, यानी कि जो हेल्थ बीमा होता है वो आपको देखने को मिलता है। नौकरी के दौरान बढ़िया सैलरी मिलेगी, ठीक है, सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग देखने को मिलेगी, परिवहन की सुविधा देखने को मिलेगी, एजुकेशन की सुविधा देखने को मिलेगी, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको मुफ्त जो भोजन है वो आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे जो है वो आपको यहाँ पे सुविधाएं यानी बेनिफिट्स देखने को मिल रहे हैं। बात करें यहाँ पे एज रिलेशन के बारे में, तो यहाँ पे देखिए ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए थ्री ईयर है, एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए फाइव ईयर है and PWD candidate, ex serviceman and PH candidates के लिए टेन ईयर दे रखा है। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे इसके डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड के बारे में, जब आप फॉर्म भरेंगे तो फॉर्म भरते समय बहुत से कैंडिडेट्स को ये नहीं पता होता है कि हम कौन से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे और कौन से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड नहीं करेंगे। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को जो अपलोड करने हैं वो यहाँ पे मेंशन करे गए हैं, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पासपोर्ट हो गया, सीवी रिज्यूम हो गया, पासपोर्ट साइज फोटो हो गया, या फिर आपकी जो भी मार्कशीट सर्टिफिकेट है वो हो गया, ठीक है। तो ये आपको जो सभी दस्तावेज यहाँ पे दे रखे हैं, इन सभी दस्तावेजों को आपको अपलोड करने होंगे, ठीक है, जब आप फॉर्म भरेंगे तब। बात करें इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो भी सिलेक्शन प्रोसेस है, Indigo airlines sum for new recruitment 2024 selection process consist and of the given below for few steps. तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले दे रखा है आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, सेकंड है आपका टेक्निकल इंटरव्यूज, और थर्ड है आपका एचआर इंटरव्यूज, और फोर्थ है आपका ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पे सिलेक्शन जो है वो आपको देखने को मिलेगा। बात करें इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो देखिए यहाँ पे जो इसकी जो इंपॉर्टेंट डेट्स दे रखी हैं वो यहाँ पे एक दिसंबर 2023 से वो स्टार्ट हो गए हैं, जिसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट आपको 5 जनवरी 2023 तक यहाँ पे देखने को मिलेगी। इस बात करें यहाँ पे how to apply की, तो कैसे आपको फॉर्म को भरना है, तो इसका जो फॉर्म भरने का जो प्रोसेस है ना, मैं आपको पूरा यहाँ पे बता देता हूँ कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो चलिए मैं आपको पूरी डिटेल आपको बताता हूँ कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो गाइस ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल पर आना है, या फिर मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली लिंक प्रोवाइड करा रखा है, ठीक है, अप्लाई लिंक देखने को मिलेगा, डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके भी आप पूरा फॉर्म को भर सकते हो, या फिर गूगल पर आ सकते हो। यहाँ पे आपको आने के बाद सर्च करना है यहाँ पे ऑनलाइन जॉब तक, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ऑनलाइन जॉब तो मैंने सर्च किया, उसके बाद यहाँ पे मैंने यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर दिया एंड यहाँ पे आप देख पाएंगे आपको फर्स्ट टैब पर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो देखने को मिल रहा है ना, इस पर आपको आना है। सबसे पहली टैब आपको दिखेगी ना, इस पर ही आपको आकर के यहाँ पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे यहाँ पे क्लिक कर, करोगे तो आपके सामने जो देख सकते हैं यहाँ पे indigo recruitment 2023 यहाँ पे आपको सबसे पहले ही देखने को मिल जाएगी।
सिंपली आपको क्या करना है, इस पर आपको टैप करना है एंड जैसे यहाँ पे टैप करोगे, टैप करने के बाद जो मैंने आपको बताई थी पूरी बेसिक डिटेल्स, वो बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी सारी की सारी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर आपको नीचे आना है और नीचे आओगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपको काफ़ी सारे लिंक जो कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक है। इंडिगो की तरफ से जो अप्लाई लिंक दे रखा है, डाउनलोड नोटिफिकेशन का दे रखा है, अप्लाई लिंक के सामने आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक करके सामने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारी जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप कीवर्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो अगर आपको जॉब का नाम याद हो। एंड जैसे कि आपको मैंने जो वैकेंसी की अपडेट बताई थी, बहुत सारी वैकेंसी की अपडेट आपको देखने को मिलेंगी जो कि मैंने आपको बता रखा था। एग्जीक्यूटिव कस्टमर एक्सपीरियंसेस की है, ठीक है, सिक्योरिटी ऑफिसर की है, ऑफिसर कार्गो ऑपरेशंस की है, ठीक है, ऑफिसर टर्मिनल सर्विसेज की है, एंड देन बहुत बहुत सारी जो वैकेंसी हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये देख सकते हैं इसकी जॉब पोस्टिंग कब पोस्ट हुई है, ठीक है, ये आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो गाइस यहाँ पे देखिए जो भी आपकी पोस्ट दे रखी है ना, उस पोस्ट के अकॉर्डिंग ही आपकी क्वालिफिकेशन होगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हर किसी के लिए सेम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो चलिए मैं आपको एक वैकेंसी का डेमो करके दिखा देता हूँ कि आपको किस तरह से फॉर्म को भरना है। तो मैं यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव कस्टमर एक्सपीरियंसेस की जो वैकेंसी दे रखी है इसमें मैं आवेदन करना चाहता हूँ, तो इस पर मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूंगा एंड उसके बाद यहाँ पे देखिए जो भी लोकेशन दे रखी है वो लोकेशन देखने को मिल जाएगी। एंड यहाँ पे देखिए अगर आपने यहाँ पे मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अगर आपने ग्रेजुएशन भी कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख रखा है ना साइड में अप्लाई नाउ का बटन, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे आपके सामने एक आईडी पासवर्ड क्रिएट करने के लिए पूछा जाएगा। आपको क्या करना होगा, यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे आना है और इस पे आकर के आपको क्लिक करना है। जो भी यहाँ पे फॉर्म दे रखा है इस फॉर्म को आपको ध्यानपूर्वक भरना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे फॉर्म को भर लिया है, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे पूरा फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो गाइज आईडी पासवर्ड को आप जैसे यहाँ पे क्रिएट कर लोगे, क्रिएट करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुल के ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स को फिलअप करना होगा। जैसे कि यहाँ पे अपनी जो भी बेसिक डिटेल्स हो उस बेसिक डिटेल्स को भरना है। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे पूछा जाएगा कि यहाँ पे रिज्यूम को अपलोड करें, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपके Cover Letter पूछा जाएगा, तो एक Cover Letter को अपलोड कर सकते हैं, जो कि एक यहाँ पे आपको पीडीएफ बना सकते हो या फिर आपकी जो जेपीजी फाइल हो वो भी अटैच कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे आपकी एडिशनल डॉक्यूमेंट्स, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उसको यहाँ पे फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपकी देखिएगा यहाँ पे प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन, जैसे कि आपका नाम हो गया, middle name, last name, city, state, country, pin code number, mobile number, date of birth, email ID, ठीक है। आपकी जेंडर मेल फीमेल है, ठीक है। डिसेबिलिटी स्टेटस दे सकते हो, रिलीजन हिंदू मुस्लिम जो भी हो वो दे ना दे देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखेगा वर्क एक्सपीरियंस, तो अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो दे सकते हो, नहीं है तो यहाँ पे नो पे क्लिक कर सकते हो।
उसके बाद यहाँ पे देखिएगा आपको यहाँ पे एजुकेशन की डिटेल्स, तो आप एजुकेशन डिटेल्स में जो कि आपकी आपने जो भी एजुकेशन कर रखी हो, जैसे कि diploma, graduation, other qualification, post graduation, tenth, twelfth, matric pass, high school pass, ठीक है। तो ये डिटेल्स आपको देनी है। कोर्स आपने कौन कौन से कोर्स कर रखा है, ठीक है, उन कोर्स को यहाँ पे मेंशन किया गया है, तो यहाँ पे आपको बताना है, ठीक है। रिजल्ट टाइप कौन सा है आपका, वो आपको यहाँ पे देना है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए परसेंटेज कितनी है वो आपको देनी होगी। एंड लैंग्वेज आपको यहाँ पे कौन कौन सी लैंग्वेज आती हैं उन लैंग्वेजों को यहाँ पे मेंशन करना है। जो भी आपको लैंग्वेज आती हो, बोलनी आती हो, लिखनी आती हो, पढ़नी आती हो, ठीक है, उसको आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए जो भी आपकी जो आपको मेन मेन पॉइंट दी गई हैं जिस पे स्टार मार्क दिया गया है उसको कॉलम को फिलअप करना है। अदरवाइज यहाँ पे फॉर्म ब्लैंक भी छोड़ सकते हो, ठीक है। रिलेटिव्स वर्किंग अगर आपके पास कोई भी है उसी कंपनी में तो आप उसकी डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हो, नहीं है तो इसे ब्लैंक छोड़ देना। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपको सारी डिटेल्स जो कि आप यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर आपके पास कोई अदर जॉब की जो इन्फॉर्मेशन हो तो उसकी डिटेल्स आप यहाँ पे पूरी दे सकते हैं, अदरवाइज इन पे यहाँ पे नो नो पे क्लिक करके ऐसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको जो पूरा डिटेल्स दे रखा है, उसके बाद आपको यहाँ पे आना है एंड यहाँ पे कैंडिडेट्स का फुल नेम डालना है जो कि आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे फुल नेम दे देता हूँ एंड इसके बाद में यहाँ पे देखिएगा आपको सेव का और अप्लाई का बटन, तो पहले सेव पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद अप्लाई पे बटन क्लिक करना है। फिर आपका जब फॉर्म भर जाएगा, पूरा सक्सेसफुली हो जाएगा, फिर यहाँ पे व्यू प्रोफाइल पे जाकर के ना आप पूरे फॉर्म को भी अपने चेकआउट कर सकते हो। तो I hope आपको यहाँ तक सारी समझ आ गई होगी। कोई भी डाउट हो किसी प्रकार का तो यार कमेंट करके जरूर से पूछ लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.